हाय एवरीवन, आप सबका स्वागत है CODE4EDUCATION के अंदर एक और नई वीडियो में गाइस। तो जैसे कि आपको पता है, कुछ पिछली कुछ वीडियोस मैंने आपको इंटरव्यू से रिलेटेड दी हैं, जो कि रिएक्ट का इंटरव्यू अगर आप निकालना चाहते हैं फ्रंट एंड के अंदर, तो वो जो प्रैक्टिकल क्वेश्चंस आपको मिलते हैं इंटरव्यू के अंदर, वो सारे प्रैक्टिकल क्वेश्चंस मैं यहाँ पे वन बाय वन आपको वीडियोस के थ्रू प्रोवाइड करवा रहा हूँ। तो आज का जो क्वेश्चन होने वाला है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस, जो कि पूछा जाता है इंटरव्यू के अंदर। तो वीडियो पूरा देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है कि किस तरीके से ऑप्टिमाइज आंसर आपको देना है करके अपने रिएक्ट के प्रैक्टिकल क्वेश्चन को। तो देखेंगे अभी आगे इस वीडियो के अंदर। उससे पहले गाइस, आप में से बहुत सारे लोग नए हैं मेरे चैनल पे, उनको मैं बताना चाहता हूं, जैसे CODE4EDUCATION का ये यूट्यूब चैनल जो है, इसके ऊपर बहुत सारी चीजें अवेलेबल है। प्लेलिस्ट सेक्शन के अंदर आप जाएं, जाके आप अगर कॉलेज कर रहे हैं तो कॉलेज से कॉर्पोरेट में किन बातों का ध्यान रखना है आपको, वो मैंने यहाँ पे सीरीज बना रखी है। देन इंटरव्यू की जो सीरीज चल रही है वो आपके यहाँ पे दिख भी रही होगी, रिएक्ट इंटरव्यू की सीरीज। देन अब्रॉड जॉब करना चाहते हैं आप, किन किन बातों का ध्यान रखना है, वो सारी वीडियोस मैं यहाँ अपलोड कर रहा हूँ। रोड मैप चाहते हैं आप, front end, back end, मिन, मर्न, सब चीजें मैंने यहाँ पे कवर कर रखी हैं डिटेल में। देन ब्रॉडकास्ट कि हमारे गेस्ट जो भी हैं वो कितने एक्सपीरियंस है, उनसे क्या-क्या चीजें आप सीख सकते हैं। देन रिडक्स टूल किट जो कि रिएक्ट 18 के साथ में मैंने आपको पढ़ाया है, रिएक्ट राउटर वी सिक्स जो कि रिएक्ट 18 के साथ मैंने आपको पढ़ाया, और रिएक्ट की सीरीज जो कि लेटेस्ट आपको मैंने पढ़ाई है, सारी चीजें मैंने इसमें दी हैं। रिएक्ट के प्रोजेक्ट्स भी मैंने कवर करे हैं। और जावास्क्रिप्ट के इंटरव्यू की सीरीज, आपके जावास्क्रिप्ट एडवांस, बेसिक, सारी चीजें मैंने कवर करी है यहाँ पे। बूटस्ट्रैप 5 का लेटेस्ट वर्जन, प्रोजेक्ट्स उसके साथ में मल्टीपल, then H T M L, C S S, I T के अंदर कैसे सर्वाइव करना है, सारी चीजें मैंने यहाँ पे रखी हैं। तो इस चैनल के ऊपर बहुत सारी चीजों का वीडियो है गाइस, बहुत सारे कोर्सेज हैं आपके लिए, फ्री ऑफ कॉस्ट है सब कुछ। जाएं, देखें, एंड देन इसके बाद आपको मेरी कंटेंट या मेरी वीडियोस पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल पे क्लिक करें, जिससे कि वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। एंड जितनी भी चीजें आप देख रहे हैं उनका Source Code कहां से मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट, वो भी मैं आपको बता देता हूं। तो एक हमारा यहाँ पे गिट का पेज है, ओके, इस गिट के पेज पे ये लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा आपको, फॉलो कर सकते हैं आप। और जो आज मैं इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ वो है आपका क्वेश्चन रिएक्ट स्विच थीम से रिलेटेड। अभी मैं इसका क्वेश्चन प्रॉपर दिखाऊंगा कि इंटरव्यू में किस तरीके से पूछा जा सकता है आपसे ये क्वेश्चन, तो और आपको किस तरीके से समझना है और किस तरीके से करना है अभी देखेंगे। तो यहां से आप गिट के थ्रू आप सारी चीजें डाउनलोड कर सकते हैं। अगर जो चीजें गिट पे अवेलेबल नहीं है वो हमारी वेबसाइट पे अवेलेबल है CODE4EDUCATION की, यहाँ पे जाएं, सारी चीजें फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, डाउनलोड करें एंड यूज करें। तो गाइज आप चाहते हैं किसी भी चीज से रिलेटेड, करियर से रिलेटेड गाइडेंस, तो आप टॉपमेट के थ्रू यहाँ पे बुकिंग कर सकते हैं। बहुत मिनिमम प्राइस रखा है मैंने चीजों का, ओके। यहाँ पे आके आप बुकिंग करें, बुकिंग करके वन टू वन हम बात करेंगे एंड देन मैं आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगा वहां पे, ओके। तो ये बात हो गई आपकी कोड कहां से मिलेगा, कैसे आप मेरे से वन टू वन जुड़ सकते हैं।
चलिए वापस चलते हैं अपने टॉपिक पे। जैसे कि रिएक्ट की एप्लीकेशन नॉर्मल हम बनाते हैं वो यहाँ पे विजिबल हो भी रही है आपको, और जो आज का क्वेश्चन है वो कौन सा है और कैसे मिलेगा आपको क्वेश्चन प्रॉपर। तो चलिए पहले क्वेश्चन देखते हैं, देन उसके बाद प्रैक्टिकल को स्टार्ट करेंगे। सो गाइज यहाँ पे आने के बाद में, स्क्रीन पे आने के बाद में सबसे पहले आपको मेरी स्क्रीन पे क्वेश्चन दिख रहा होगा। तो क्वेश्चन यहाँ पे मेंशन किस तरीके से करा जा सकता है इंटरव्यू के टाइम पे आपको, React context API for theme switching, ये आपको बोला जा सकता है। और जो टास्क परफॉर्म करना है आपको इसके साथ में वो क्या होगा आपका, जैसे मैंने यहाँ पे मेंशन करा आपका implement a dark and light theme, it means कि डार्क और लाइट थीम होनी चाहिए। Switch, okay, switcher using React context API, context API का यूज करना है आपको, या फिर आपका जो हुक मिलता है आपको यूज कॉन्टेक्स्ट, उसका यूज कर सकते हैं आप यहाँ पे। The theme should persist across page refresh, it means कि आपका जितने भी पेजेस होंगे वहां पे ये अप्लाई होना चाहिए। अब देखिए इंटरव्यूअर यहाँ पे ये इस टास्क के अंदर क्या-क्या चीजें टेस्ट करना चाहता है आपकी स्किल में। सबसे पहले वो आपका रिएक्ट कॉन्टेक्स्ट आपका देखना चाहता है कि आपको हुक्स की और कॉन्टेक्स्ट एपीआई की नॉलेज है या नहीं। देन यहाँ पे उसने मेंशन करा local storage, okay, local storage के साथ में इसको कैसे परफॉर्म करोगे आप, वो यहाँ पे चेक करना चाहता है। देन उसके बाद में वो कंपोनेंट थीमिंग के बारे में देखना चाहता है कि किस तरीके से आप अलग-अलग कंपोनेंट्स आपके पास में है तो उसको कैसे मैनेज कर सकते हैं आप। तो ये है आपका इंटरव्यू का क्वेश्चन गाइस, जो कि यहाँ पे मैंने मेंशन कर रखा है। अब इसके बाद में इसको कैसे सेटअप करना है, कैसे स्टार्ट करेंगे, चलिए यहाँ पे चलते हैं सबसे पहले अपने वीएस कोड पे। सो गाइस जैसे वीएस कोड पे आने के बाद में नॉर्मल आपको पता है रिएक्ट जब हम क्रिएट करते हैं एक एप्लीकेशन फ्रेश तो कुछ इस तरीके का सेटअप हमें देखने को मिलता है, बट हमें यहाँ पे चेंजेस चाहिए। तो जैसे कि सीएसएस है, करेक्ट, तो सीएसएस के लिए मैंने ऑलरेडी यहाँ पे सीएसएस की एक फाइल रखी हुई है, तो इसको हम यूज कर लेते हैं, ठीक है। इस वाली को हटा देते हैं, इसकी जरूरत नहीं है, सेव नहीं करते, और इस वाली को सेव कर देते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या हो रखा है, यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे ट्रांजिशन मैंने बैकग्राउंड का रखा हुआ है, ओके, एंड देन इसके बाद में मैंने ऐप पे ही एक क्लास अपेंड होगी लाइट नाम की, जिसमें background colour and text colour change होगा एंड डार्क में डिफरेंट होगा, इट मींस कि अपोजिट कर देंगे हम, और एक बटन होगा जो कि मैंने यहाँ पे रखा है। बस इतनी ही चीजों को मैंने यहाँ पे मेंशन कर रखा है, ओके। ये है सीएसएस का पार्ट, क्योंकि मैं ज्यादा कुछ सीएसएस में करना नहीं चाहता, हम लॉजिकल दिखाना चाहते हैं इंटरव्यूअर को कि लॉजिकल हमारा कितना स्ट्रांग है पार्ट, ओके। अब इसके बाद में यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे मैं इस हेडर वाले पार्ट को भी हटा लूंगा, ये भी नहीं चाहिए मेरे को अभी। इसके बाद में अब क्या है, जैसे ऐप है मेरे पास में, ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले स्मॉल, क्योंकि हमारी क्लास का नाम स्मॉल है, और यहाँ से मैं इसको कर लूंगा रिमूव, ओके। तो देखिए सबसे पहले हम बनाते हैं हमारे ऐप डॉट जेएस वाले फाइल पे, जिसपे आउटपुट देखने को मिलेगा। तो मैं यहाँ हेडर ले लेता हूँ, क्लास, ओके। इस क्लास के अंदर हम क्या करेंगे, ऐप हेडर आ जाएगा हमारा, ओके। इसके बाद में एच वन रख लेते हैं, इस एच वन के अंदर कर लेते हैं हम आपका रिएक्ट, जो भी आपको नेमिंग देना है वो नेमिंग आप दे सकते हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे एच वन के अंदर ये नेमिंग दे दिया है यहाँ पे। इसके बाद में एक बटन होगा, ओके। अभी ऑन क्लिक का तो फंक्शनैलिटी नहीं बनाएंगे हम, बट अभी जो मैं यहाँ पे आपको दिखाना चाहता हूँ कि किस तरीके से चीजें आएंगी। तो बाय डिफॉल्ट हम क्या करते हैं, हम लाइट लेके चलते हैं। अभी ये डायनेमिक आएगा वैसे तो, बट यहाँ पे देखिए ठीक है, इतनी चीज समझ गए आप। यहाँ पे मैंने यहाँ पे इसको सेव करा, सेव करने के बाद चलूंगा मैं यहाँ पे, तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपको विजिबल हो रहा है। ओके, देखिए React theme switcher and then यहाँ पे ये बटन आपको विजिबल हो भी रहा है। ओके, इसके साथ में इंस्पेक्ट ऑन कर लेते हैं। यहाँ चलते हैं सबसे पहले हम कहाँ पे, एप्लीकेशन पे, और यहाँ पे लोकल स्टोरेज पे। ओके, अब लोकल स्टोरेज पे आप देखेंगे यहाँ पे मैंने अभी जब इसको बना रहा था, मैं टेस्ट करने के लिए कोड लिख रहा था, तब का यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ऐप थीम यहाँ पे अवेलेबल है। इसको कर देते हैं रिफ्रेश, इट मींस इरेज कर देते हैं। मैं फ्रेश तरीके से आपको बताऊंगा कि कैसे ये चीज चलेंगी। ओके, तो यहाँ पे आते हैं वापस, यहाँ पे किस तरीके से इसको बनाना है ये चीज तो आप समझ गए पहले तो कि ऐप डॉट जेएस की फाइल के अंदर क्या चीजें आएंगी। अब इसके बाद में एक फाइल बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है जो कि है हमारी थीम कॉन्टेक्स्ट डॉट जेएस से रिलेटेड। एक फाइल बनाएंगे हम सेपरेट, ठीक है, जिसका नाम रख लेते हैं यही जो मैंने अभी आपको बताया, थीम कॉन्टेक्स्ट डॉट जेएस। इसके ऊपर काम करेंगे हम। ये फाइल बनाने के बाद में यहाँ पे हम क्या करेंगे, आर एफ सी ई और यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म हम यहाँ पे बना लेंगे, ठीक है। एरो फंक्शन वाला हमें चाहिए था तो एरो फंक्शन के लिए हम करेंगे शॉर्ट फॉर्म। ओके, यहाँ पे आ जाएंगे, फंक्शनल कंपोनेंट हमें चाहिए। ये देखिए ये शॉर्ट फॉर्म जो मैं आपको यूज करके दिखा रहा हूँ, ये मैंने बहुत मल्टीपल बार मैंने आपको बता रखा है। तो यहाँ पे हम ले लेते हैं, इसको एक्सपोर्ट कर लेते हैं। फंक्शन नहीं होगा ये क्योंकि हम एरो फंक्शन बनाना चाहते हैं यहाँ पे कॉन्स्ट, एंड ये नहीं आएगा, हम यहाँ पे बनाएंगे इसको थीम प्रोवाइडर करके, ठीक है। आप नाम कुछ भी दे सकते हैं, मैं यहाँ पे कुछ इस तरीके से दे रहा हूँ, बट आपको जो देना है आप अपने हिसाब से दे सकते हैं, बट मेरे को जो बेहतर लग रहा है मैं वो आपको बता रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट, ये देखिए ये बन गया आपका, यहाँ से इसे रिमूव कर देंगे, इतनी चीज डन। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, सबसे पहले आप इसको सेटअप कैसे करेंगे, क्या-क्या बातों का ध्यान रखना है आपको। सबसे पहले वहां पे इंटरव्यू के क्वेश्चन के अंदर पूछा गया था कि कॉन्टेक्स्ट को यूज करना है, वो हम यहाँ पे लेंगे। देन स्टेट हमें चाहिए होगा, देन इसके बाद में आपका यूज इफेक्ट हमें चाहिए होगा। इतनी चीज डन। देन इसके बाद में यहाँ पे कॉमा लगा लेते हैं। देन इसके बाद में यहाँ पे आपका एक्सपोर्ट आएगा, कॉन्स्ट, कॉन्स्ट के बाद में आपका थीम कॉन्स्ट, ओके, एंड जो क्रिएट करने वाला फंक्शन है हमारा ऊपर वो हम यहाँ पे इसे ले लेंगे, ठीक है। इतनी चीज डन। ये देखिए इतनी चीज डन। पहला हमने पहला स्टेप यहाँ पे हमने क्रिएट कर लिया, अभी हमारा क्रिएट कॉन्टेस्ट हमने यहाँ पे क्रिएट कर लिया हमने यहाँ पे। देन इसके बाद में थीम प्रोवाइडर भी हमने ले लिया। इसके अंदर क्या आएगा, ठीक है, यहाँ पे क्या रखना चाहते हैं आप। सबसे पहले तो मैं यहाँ पे एक कॉन्स्ट बना लेता हूँ जो जिसके अंदर हमारी ये स्टेट थीम होगी ना, थीम सेट भी तो करवानी है हमें, और ये मिलेगी कैसे, जैसे मैंने आपको बताया लोकल स्टोरेज हम यूज करेंगे, बट ये बाय डिफॉल्ट भी कुछ होनी चाहिए। तो बाय डिफॉल्ट हम क्या करते हैं, हम यहाँ पे बोलते हैं कि ये लाइट रहे, ठीक है। ये देखिए ये हो गया आपका किसमें, यूज स्टेट हमने यूज कर लिया। इसके बाद में नेक्स्ट, अब क्या, अब यहाँ पे हमें चाहिए यूज इफेक्ट का, ठीक है। यूज इफेक्ट क्यों, तो देखिए किस तरीके से हम यूज करेंगे यूज इफेक्ट को, यहाँ पे आपके सामने, एंड देन इसके बाद कुछ इस तरीके से। इसके बाद में यहाँ पे इसकी डिपेंडेंसी अभी एम्प्टी रहेगी, ओके। यहाँ पे हम करेंगे क्या, यहाँ पे हम बनाएंगे आपका लोकल स्टोरेज। अब लोकल स्टोरेज किस तरीके से, देखिए पहले तो हम यहाँ पे गेट करने का बनाते हैं, जैसे कि सपोज सेव्ड आइटम, ठीक है, ये चीज मैंने लिया यहाँ पे, या सेव्ड आइटम के बदले थीम कर देते हैं, बेहतर रहेगा नाम। एंड देन लोकल स्टोरेज, इसका फंक्शन होता है डॉट गेट आइटम, ठीक है, जो भी नाम इसे मिलेगा वहां पे, जो भी आप देंगे वहां से ये पिक करेगा इस नाम को, ठीक है, इसके अंदर की वैल्यू को, ये की है, ओके। देन इसके बाद में इफ आपका सेव थीम है तभी जाके आपका क्या होना चाहिए, आपका सेट थीम के अंदर आपकी जो वैल्यू सेव्ड वाली है वो यहाँ पे सेट होनी चाहिए। ये पहले मैंने यहाँ पे कंडीशन दे दी। ये किसके लिए, किस केस में दे रहा हूं मैं, ये दे रहा हूं आपका जब मेरा वहां पे वैल्यू सेट हो चुकी है, जब वो बटन पे क्लिक करेंगे जो भी वैल्यू होगी वो सेट करवाने के लिए हमारे कहाँ पे, यूज स्टेट के अंदर। तो अब हमने यूज इफेक्ट के अंदर भी ये कंडीशन बना दी कि हाँ ठीक है हमें वैल्यू मिल रही है तो हम यहाँ पे करवा सकते हैं, बट वो वैल्यू सेट भी तो करवानी होगी। कैसे, हमें फंक्शन चाहिए एक मीन्स की बटन पे क्लिक करने का, वो भी हम यहीं पे डिक्लेयर करेंगे। देखिए कैसे, टॉगल थीम एंड देन इसके बाद में आपको कुछ इस तरीके से फंक्शन आपको यहाँ पे एरो फंक्शन बनाना है, क्लिक कर लेते हैं, कॉन्स्ट न्यू थीम कर लेते हैं, ठीक है, इजी रहेगा नाम। देखिए जितना इजी बनाएंगे आप ना उतना आसान है आपके लिए। मैं यहाँ पे कंडीशन लिख रहा हूं आपका टर्निंग ऑपरेटर के साथ में, अगर कंडीशन ये रहती है तो डार्क हो जाना चाहिए, अदरवाइज आपका लाइट हो जाना चाहिए। सिंपल, बहुत सिंपल सा कंडीशन है, कोई ज्यादा इसमें फास्ट एंड रूल नहीं है, ठीक है। इसके बाद में ये न्यू थीम आपकी यहाँ पे सेट हो जानी चाहिए, जो भी मैंने यहाँ पे अभी स्टोर करवा रहा हूं मैं, पहली चीज, पहली condition. And then local storage का जो आइटम है सेट करवाने का जो मेथड है आइटम के साथ में, वो भी तो करवाना होगा आपको। देखिए अब जो नाम मैंने अभी ऊपर दिया ना जिससे हम गेट कर रहे हैं, वो सबसे पहले यहीं से सेट होगा हमारे लोकल स्टोरेज के अंदर, और उसकी वैल्यू यहां से वैल्यू जाएगी जो मैंने यहाँ पे सेट रखी है, ठीक है। ये देखिए न्यू थीम की इतनी चीज आपके लिए क्लियर है। अब आप सोचेंगे कि आपने ये जो डिक्लेयर करा है, ओके थोड़ा स्पेस कम कर लेते हैं, थोड़ा सा रखते हैं, ये जो आपने डिक्लेयर करा है क्रिएट कॉन्टेस्ट, ये कहाँ पे यूज करेंगे आप, हम करेंगे यहाँ पे नीचे बिलो। कैसे, देखिए सबसे पहले हम क्या करते हैं यहाँ पे रिटर्न कैसे होंगी चीजें, आप थीम कॉन्टेस्ट पहली चीज, इसके अंदर हमारा, हमारे को क्या मिलेगा, प्रोवाइडर मिलेगा, ठीक है। ये चीज हो गई हमारी यहाँ पे सबसे पहली। इसके अंदर हमने बोला क्या है, हमने बोला है कि चिल्ड्रन आना चाहिए, तो हम चिल्ड्रन रख रहे हैं पहली चीज। इतना डन, इतनी चीज समझ में आ गई आपको। देन इसके बाद में आपको वैल्यू, जो वैल्यूज है हमारी, वो वैल्यू भी तो चाहिए हमें। तो सबसे पहले हमारी थीम थीम भेज रहे हैं हम, जो कि आपका स्टेट है, ठीक है। एंड then जो फंक्शन अभी मैंने बनाया है ये टॉगल थीम, ये मैं यहाँ से इसको पास कर रहा हूँ। इतनी चीज डन, इतनी चीज क्लियर है आपके लिए। एंड then इसके बाद में अब क्या करेंगे आप, यहाँ पे सबसे पहले इसको रैप करना होगा ऐप डॉट जे एस पे लाने के लिए, ठीक है। तो उससे पहले हम चलेंगे आपका इंडेक्स डॉट जे एस पे। यहाँ से मैं क्या करूंगा, इसको रिमूव कर दूंगा, ठीक है। यहाँ पे इसे रिमूव करने के बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले इंपोर्ट करवाएंगे। देखिए जो भी मैंने वहां पे बनाया था ना, अब है बारी उसकी यहाँ पे यूज करने की। थीम प्रोवाइडर को लेंगे हम और ये अपने आप ही यहाँ पे इंपोर्ट हो गया। इतनी चीज को कॉपी करने के बाद में सबसे पहले सेम कुछ इस तरीके से लेंगे हम इसको एंड इसको रैप कर देंगे जो भी है हमारा, ठीक है। ये देखिए, ओके, यहाँ पे ये आप समझ गए कि किस तरीके से मैंने इसको रैप करा। रैप वाली चीज आप डन हो चुकी है हमारी यहाँ पे। अब इसके बाद में नेक्स्ट क्या, हमने क्या करा, इंडेक्स डॉट जे एस पे तो इसको कर दिया, इसको कर देते हैं साइड यहाँ पे फाइल में। सीएसएस हमारी डन है, इस वाली फाइल के अंदर हमने चीजें कर दी हैं। अब मेन जो है, मेन कॉन्सेप्ट जो है हमारा ऐप डॉट जे एस पे कैसे दिखाएंगे हम यूजर को, कैसे करवाएंगे हम यूजर से, ये सारी चीजें हम यहाँ पे अब परफॉर्म करने वाले हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ लेंगे इंपोर्ट रिएक्ट, ओके, देन इसके बाद में आपका यूज कॉन्टेक्स्ट, ठीक है, फ्रॉम कहां से, रिएक्ट। इतनी चीज समझ गए आप। देन इसके बाद में नेक्स्ट इंपोर्ट, देन इसके बाद में हमें क्या चाहिए यहाँ पे थीम कॉन्टेक्स्ट, ठीक है, इसे यूज करना है हमें। अब कैसे यूज करेंगे, देखिए सबसे पहले हम लेंगे यहाँ पे कॉन्स्ट। कॉन्स्ट में हमें यहाँ पे क्या मिलेंगी चीजें, थीम एंड थीम टॉगल, ठीक है। ये देखिए सेम जो नेमिंग कन्वेंशन मैंने वहां पे रखा था, नेम मैंने डिक्लेयर करे थे वहां पे, मैं वही सेम चीज यहाँ पे मेंशन कर रहा हूँ, ओके। और उसमें मैं पास कर रहा हूँ आपका थीम कॉन्टेक्स्ट। मेरे को यहाँ से ये दोनों के दोनों चीजें मिल रही हैं, ठीक है, मैं निकाल के लेके आ रहा हूँ और अब मेरे को यूज करनी है ये। तो यूज करने के लिए सबसे पहले देखिए यहाँ पे टेम्पलेट स्ट्रिंग का साइन यूज करेंगे हम। मैंने ये चीज पढ़ा रखी है आपको ऑलरेडी, और ये सारी चीजें मैंने कहाँ पे पढ़ाई है, मैंने रिएक्ट के अंदर भी पढ़ाई है और मैंने जावास्क्रिप्ट के अंदर भी पढ़ा रखी है, ठीक है। डॉलर का साइन लेंगे हम यहाँ पे, डॉलर का साइन लेने के बाद में यहाँ पे कुछ इस तरीके से लगाएंगे हम, एंड इसके अंदर हम क्या पास करेंगे, हम करेंगे थीम। अब थीम में मेरे को क्या मिलेगा, थीम में मेरे को मिलेगा लाइट डार्क, जो कि मैंने यहाँ पे सीएसएस के अंदर आप जाएंगे, देखिए लाइट पे लाइट की सीएसएस आ जाएगी, डार्क पे डार्क, ये ग्रुपिंग कर रखा है एक तरीके से मैंने, ठीक है। तो यहाँ पे पहली कंडीशन डन। नेक्स्ट अब क्या, यहाँ पे एच वन नहीं चेंज होगा, क्या चेंज होगा हमें, हमें चाहिए पहले क्लिक वाली फंक्शनैलिटी। तो ऑन क्लिक के लिए ये जो बटन मैंने यहाँ पे रखा था, इस पे क्या करना होगा हमें, ये टॉगल वाला फंक्शन कॉल करवाना होगा, ठीक है। ये देखिए कुछ इस तरीके से। इसके बाद में यहाँ पे ये जो लाइट थीम मैंने लिखा था, ये डायनेमिक चाहिए मुझे, कैसे आएगा, ये देखिए theme is equal to is equal to, अगर ये लाइट है, सेम टर्निंग ऑपरेटर जो मैंने अभी आपको उस फाइल पे सिखाया ना, तो यहाँ पे आपका डार्क हो जाना चाहिए पहली चीज, नहीं तो आपका क्या होना चाहिए, लाइट हो जाना चाहिए। ये देखिए कुछ इस तरीके से। इतनी चीज समझ गए आप? तो यहाँ पे इतनी चीज करने के बाद में आप चलेंगे यहाँ पे, यहाँ आने के बाद देखेंगे तो देखिए रिफ्रेश करा, अभी आपको जैसा मैंने पहले दिखाया था डिजाइन कि टाइटल है, बटन है, सेम वैसा ही है, बस अभी हमने लॉजिक लिखा है, ठीक है। अब लॉजिक भी कैसे लिखा है देखिए, जैसे मैं क्लिक करता हूं स्विच टू डार्क, तो देखिए बैकग्राउंड में कलर आया, टेक्स्ट का कलर चेंज हुआ, एंड देन उसी टाइम पे हमारे पास में लोकल स्टोरेज के अंदर वैल्यू सेट करवाई हमने, कौन सी, ऐप थीम डार्क। अब जैसे आप समझेंगे कि अब मैं दोबारा बटन पे क्लिक करूंगा स्विच टू लाइट थीम, तो देखिए ऐप डॉट थीम जो हमने लोकल स्टोरेज में रखा है वो यहाँ पे आपका लाइट हो रहा है, और जो हमारा यहाँ पे बैकग्राउंड है वो जा चुका है, और नॉर्मल जैसी थीम हमें पहले दिख रही थी वैसी है। इट मींस कि हमारा कोड वर्किंग है प्रॉपर तरीके से। आप देख रहे हैं एग्जांपल। एक बार मैं वापस कोड पे चलता हूं और फ्रेश तरीके से प्रॉपर समझाता हूं आपको रिकैप कि हमने करा क्या है। सबसे पहले हम यहाँ पे सीएसएस के अंदर आते हैं, हमने यहाँ पे बैकग्राउंड सेट करवा रखा है कि लाइट पे क्या आना चाहिए, डार्क पे क्या आना चाहिए और बटन का क्या साइज होगा पैडिंग के साथ में। इतनी चीज क्लियर है। इसके बाद में theme context dot JS file file पे आने के बाद में तीन चीजें इंपोर्ट कराई थी हमने, create context, use use effect और यूज स्टेट। देन इसके बाद में क्रिएट कॉन्टेक्स्ट हमने कहाँ पे स्टोर करा और इसे एक्सपोर्ट करा है थीम कॉन्टेक्स्ट के अंदर, जिसका हमने यूज करा कहाँ पे, हमारी दूसरी फाइल के ऊपर। एंड जो प्रोवाइडर है थीम प्रोवाइडर, उसके अंदर हमने चिल्ड्रन रखा। चिल्ड्रन के अंदर हमने यहाँ पे सबसे पहले सेट करवाया कि लाइट रहे वो, जो कि हमें बाय डिफॉल्ट मिलेगा ही देखने को। यूज इफेक्ट के अंदर हमने एक फंक्शन के अंदर लोकल स्टोरेज की वैल्यू को गेट कर लिया कि अगर ये वहां पे अवेलेबल है वो सेव हो जाए, और अगर ये है तभी जाके वो आपका स्टेट के अंदर सेव हो, अदरवाइज नो। ओके, देन इसके बाद में हमें एक फंक्शन चाहिए था बटन पे क्लिक करने वाला, टॉगल। तो टॉगल फंक्शन के लिए हमने क्या करा कि अगर उसकी कंडीशन चेक करी थीम है क्या, अगर बेसिकली अगर वो लाइट निकलता है तो डार्क हो जाए, नहीं तो वो लाइट ही रहे, ठीक है। उसके लिए भी वैल्यू सेट करवा दी हमें, कहाँ पे स्टोर करवा दिया हमने स्टेट। देन लोकल स्टोरेज के अंदर भी हमने वही सेम वैल्यू अपडेट मार दी जो भी हमें मिल रही है बटन पे क्लिक करने के बाद में। इसके बाद में हमने रैप करा आपका थीम कॉन्टेक्स्ट डॉट प्रोवाइडर के अंदर चिल्ड्रन को, जो भी हमारे पेजेस होंगे कंपोनेंट्स होंगे वो यहाँ आएंगे, उनके अंदर वैल्यूज क्या जाएंगी, थीम और टॉगल, जो कि हमें एक्सेस का कैसे होगा, एक्सेस होगा जब हम उसे इंडेक्स डॉट जेएस के ऊपर थीम प्रोवाइडर से रैप करेंगे, तब जाके ऐप डॉट जेएस के अंदर हम जब इसको लेंगे फाइल को, थीम कॉन्टेक्स्ट वाली फाइल को, तो यहाँ पे हम इसको यूज करेंगे कुछ इस तरीके से यूज कॉन्टेक्स्ट के अंदर। देन यहां से हमने क्या करा, वैल्यू निकाली थीम एंड टॉगल बटन, जो भी हमारे पास वैल्यू थी, इसके अंदर हमें यहाँ पे मिल गया लाइट या डार्क, एंड देन यहाँ पे हमें मिल गया फंक्शनैलिटी। इस तरीके से ये वर्क कर रहा है। उम्मीद करता हूं कि ये सारी चीजें समझ में आई होंगी जो भी मैंने आज इस क्वेश्चन के अंदर बताया है आपको। प्रैक्टिस करें मल्टीपल टाइम इसको, जो भी इशू फेस हो रहा है कमेंट करें, या तो मेरे साथ कनेक्ट हो जाए Facebook पे, Instagram पे, LinkedIn पे, Twitter पे, एंड देन मैं आपकी प्रॉब्लम रिसॉल्व कर दूंगा। ओके।
तो उम्मीद करता हूँ कि चीजें समझ में आ गई होंगी जो भी मैंने इस वीडियो के अंदर बताई है गाइस। और जो भी कोई डाउट है, जो भी चीज पूछना चाहते हो या जो भी किसी भी क्वेश्चन को आप रिसॉल्व करवाना चाहते हो इस सीरीज के अंदर, आप कमेंट कर सकते हो, मैं डेफिनेटली उसको रिसॉल्व करने की कोशिश करूंगा यहाँ पे। एंड अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें गाइस। एंड चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं ऐसी एक और नई वीडियो में, जब तक till then bye bye guys.